दोस्तों, कैप्टन क्लार्क ने पिछली रात तीन बजे के बाद का जो समय था, ये जाग कर काटा। जागने की वजह थी कि जो ये वाइल्ड कैट और साथ ही जो नाइट जार की कॉलिंग थी, ये बहुत ज़्यादा कॉन्टिन्यूस थी। इतनी ज़्यादा कॉन्टिन्यूस कॉलिंग हमेशा एक खतरे का संकेत देती है और ये चीज़ कैप्टन क्लार्क बखूबी जानते थे, क्योंकि पहले भी इन्होंने जंगलों के अंदर इस प्रकार की रातें बिताई थी। बंगाल के अंदर जब ये वहां पर इन ठगों से लड़ रहे थे तो वहां पर भी जो जंगल थे, जंगलों के अंदर इन्होंने इस प्रकार की कॉलिंग्स, बर्ड्स की कॉलिंग, जानवरों की कॉलिंग, ये सब सुनी हुई थी। तो इसीलिए इनका डरना एकदम जायज था। उसके बाद जब तंबू के पीछे ही, जस्ट पीछे झाड़ियों के अंदर हलचल हुई, हलचल कुछ देर चली, उसके बाद वो हलचल बंद हो गई थी। जैसे ही ये झाड़ियों का हिलना डुलना बंद हुआ, तभी इस वाइल्ड कैट ने और नाइट जार ने भी बोलना बंद कर दिया। हालांकि जानवर बोल रहे थे, लेकिन वो यहां से दूर थे। मतलब जो ये वाला सिनेरियो था, यहां का जो सीन था, ये सीन इसमें अब कॉलिंग नहीं हो रही थी। लेकिन कॉलिंग नहीं होने का मतलब ये नहीं है कि खतरा टल गया है। हो सकता है खतरा छिप गया हो या इनकी स्टॉकिंग चल रही हो। उसने तो देख ही लिया था इन्हें। इसीलिए जो कैप्टन क्लार्क थे, उन्होंने अपनी राइफल को उठाया, लोडेड राइफल को, और उसे अपने घुटनों पर रख लिया। घुटनों पर रखने के बाद पूरी की पूरी रात जब तक सुबह की सनलाइट नहीं आ गई तब तक ये जागते रहे। अब दोस्तों, इतने समय से ये लोग चल रहे थे, दस बारह किलोमीटर पिछले दिन भी चल कर आए थे, कुछ काम भी किया था, आने के बाद तंबू वंबू भी लगाए थे, और रात को तीन बजे आंख खुलने का मतलब था कि इनकी नींद बिल्कुल भी पूरी नहीं हुई थी। लेकिन अभी नींद की किसे पड़ी थी। जैसे ही सुबह का समय होता है, जब कोहरा थोड़ा सा हटता है, क्योंकि सुबह फॉग पड़ी हुई थी, कोहरा था, सर्दियों का समय, सर्दियां ख़त्म तो हो गई थी लेकिन पूरे तरीके से नहीं, मार्च का महीना था, तो इसीलिए सुबह शाम की तो कोहरे की एक परत जमी रहती थी। जब सूर्य का प्रकाश पूरे अच्छे तरीके से आ गया, तब ये लोग बाहर निकलते हैं। सबसे पहले कैप्टन क्लार्क बाहर निकले। वहां जो उन्होंने देखा दोस्तों, वो मैं आपको बता चुका हूं, पग मार्क्स टाइगर के, जो कि ठीक इनकी झोंपड़ी के पीछे जा रहे थे। ये अपनी राइफल लेकर पीछे तक जाते हैं, लेकिन कुछ भी नहीं था वहां। ज्यादा दूर तक ये नहीं जाते क्योंकि इस समय ज्यादा दूर जाना ठीक नहीं था।
अब यही चीज़ ये अपने सभी साथियों को बताते हैं सुबह सुबह कि भाई ऐसा ऐसा हुआ रात को, तुम लोग तो सो रहे थे लेकिन कॉलिंग चल रही थी, आवाज़ें आ रही थी जंगल की, क्या किसी ने सुनी? बाकी तीन जो हिंदुस्तानी थे उन्होंने कहा कि नहीं हमने तो नहीं सुनी। ये जो अंग्रेज़ इनके साथ था उसने भी कहा मैंने भी नहीं सुनी। लेकिन कैप्टन क्लार्क जो काफ़ी शातिर थे, जिनकी नींद बड़ी कच्ची थी, एक अच्छे शिकारी की ये भी दोस्तों एक खूबी होती है, खासियत होती है कि उसकी नींद बहुत ही कच्ची होती है, जैसे कि हमारे केनेथ एंडरसन साहब और jim corbet साहब की थी, उनकी भी नींद बहुत कच्ची थी। इसीलिए जरा सी भी भनक होती थी, जरा सी भी आहट होती थी तो उनकी नींद खुल जाया करती थी। यही हो रहा था कैप्टन क्लार्क के साथ भी। इनकी नींद लेकिन अभी पूरी नहीं हुई थी, काफ़ी थके थके से लग रहे थे। दोस्तों जहां पर इन्होंने अपने तंबू लगाए थे वहीं पर इन्होंने अपना जो प्लान था उसे एग्जीक्यूट करना था। यही जगह इन्होंने चुनी थी। हालांकि ये कोई पक्का नहीं था कि इसी रास्ते से ये जो ठग थे ये ट्रैवल करेंगे, ये आएंगे जाएंगे, लेकिन जितना एक्सपीरियंस ठगों को पकड़ने का कैप्टन क्लार्क के पास था उस हिसाब से यही जगह उन्हें एप्ट लग रही थी। इसीलिए सबसे पहले उन्होंने इसी जगह का चुनाव किया। हालांकि प्लान के अंदर शामिल थी और जगहें भी, लेकिन पहले दो चार पाँच दिन यहाँ देखेंगे, फिर दो चार पाँच दिन कहीं और देखेंगे, फिर कहीं और देखेंगे, इस प्रकार से इन्हें मूव करना था। तो दोस्तों उस दिन सुबह सुबह ही चाय नाश्ता करने के बाद काम शुरू होता है। काम शुरू तो होता है, लेकिन कैप्टन क्लार्क का सारा का सारा ध्यान अपने तंबू के पीछे जो झाड़ियां थी उसी तरफ था कि कहीं कोई स्टॉकिंग तो नहीं चल रही, कहीं कोई कॉलिंग तो नहीं हो रही, कहीं अचानक से अचानक से कोई जानवर तो नहीं, या फिर वही टाइगर जिसके पग मार्क्स थे वो सामने तो नहीं आकर खड़ा हो जाएगा या किसी के ऊपर हमला कर देगा। ये सारी चीजें सोच रहे थे कैप्टन क्लार्क, साथ ही अपने साथियों को डायरेक्ट कर रहे थे कि क्या-क्या करना है। तो वहां पर प्लान सिंपल था। जहां इनके तंबू थे उसके सामने जो जगहें थी वहां पर कुछ कुछ गहरे गड्ढे, जैसे मानो चार फीट साढ़े चार फीट इस प्रकार के गड्ढे कि भागते हुए घोड़े को ट्रैप किया जा सके, क्योंकि अक्सर जो ये ठग थे ये घोड़ों का इस्तेमाल करते थे इधर उधर जाने के लिए, अपनी प्लानिंग्स बनाने के लिए। उस समय जो घोड़े थे वो या तो इन ठग्स के पास होते थे या फिर ब्रिटिश आर्मी वालों के पास होते थे। तो इसलिए इन्होंने इस प्रकार के गड्ढे बनाए ताकि अगर कोई ठगों की टोली भागती हुई आ रही है तो उन्हें ट्रैप किया जा सके, उन्हें ऊपर से सूखे पत्तों, झाड़ियों, इस प्रकार की चीज़ों से ढक दिया ताकि नजर ना आए कि यहाँ पर कोई गड्ढा है। ये काम इन्होंने शुरू कर दिया था। अब एक तीन चार फीट का, साढ़े चार फीट का गड्ढा खोदने में समय तो लगता था, तो इसलिए धीरे धीरे ये लोग अपने काम को कर रहे थे। साथ ही विजिल कर रहे थे कैप्टन क्लार्क अपने व्यक्तियों के लिए आसपास का एरिया। इन्होंने अपने साथी को भी बोल दिया था कि पूरा का पूरा सतर्क रहे, और जो दो सिपाही बाकी के थे उन्हें भी बोल दिया था कि तुम काम तो कर रहे हो लेकिन साथ ही सतर्क रहना और अपनी राइफल्स को एकदम हमेशा तैयार रखना, कभी भी कुछ भी हो सकता है, ये एरिया बहुत ज़्यादा खतरनाक है। और हो भी क्यों ना दोस्तों, बांधवगढ़ का एरिया जो था उस समय तक तो खैर ये नहीं पता था कि ये टाइगर रिजर्व बनने वाला है फ्यूचर में, लेकिन हमें आज पता है और ये भी पता है कि इस समय ये लोग उसी एरिया में खड़े हैं जिसे आज हम बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कहते हैं। लेकिन वो समय, वो समय दोस्तों 1830, 35, 40 वाला समय, जब बाघों की मात्रा भी बहुत थी और जंगल भी बहुत ज़्यादा ही ज़्यादा घने थे। अब दूसरी चीज़ जो इनके प्लान में थी, एक तो गड्ढे बनाने और दूसरी चीज़ थी अपने रहने के लिए एक सुटेबल जगह का चुनाव करना जहां से इन चीज़ों के ऊपर नज़र भी रखी जा सके और नीचे कोई भी व्यक्ति हो या सामने कोई भी व्यक्ति हो वो इन्हें ना देख पाए। उसके लिए प्लान में शुरू से था कि Machan बनाई जाएंगी पेड़ों के ऊपर। जब कैप्टन क्लार्क ने पहली Machan वहां पर बनवाई तो वो Machan बहुत दूर से विजिबल थी, पता चल रहा था कि यहाँ ऊपर कोई बैठा हुआ है। और जब ये ठग मूव करते थे, इनको तो पूरे के पूरे जंगल का चप्पा चप्पा अच्छे तरीके से पता होता था। ये तो बहुत दूर से बता देते कि यहाँ पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, यहाँ पर कोई ट्रैप लगाया गया है, इसलिए अपना रास्ता बदल देते या फिर अंधाधुंध गोलियां चला देते या फिर हमला बोल देते तलवारों के साथ, कुछ भी हो सकता था। तो जब कैप्टन क्लार्क ने ये चीज़ देखी कि भाई यहाँ तो ये Machan तो बन ही नहीं सकती, हम रहेंगे कहाँ पर और किस प्रकार से अपने आप को छिपाएंगे, वो आसपास अपनी नज़र दौड़ाते हैं, क्योंकि Machan का कॉन्सेप्ट तो एकदम खारिज कर दिया गया था। Machan के ऊपर तो वो लोग नहीं बैठने वाले थे, क्योंकि उन्हें Machan भी ऐसी ही जगह पर बनानी थी जहां से वो इन गड्ढों के ऊपर विजिल रख सके, गोली तान सकें। इसीलिए ज़्यादा दूर अंदर वो डीप फॉरेस्ट के अंदर नहीं जा सकते थे, क्योंकि गड्ढों का चुनाव इसी जगह पर किया गया था। तो अब जब इन्होंने नज़र दौड़ाई तो देखा कि जहां पर इनके तंबू लगे हुए हैं उसके पिछली तरफ जो झाड़ियां हैं, हालांकि ये वही एरिया था जहां पर ये जो बाघ घूम कर रात को गया था, ये जो टाइगर था, उसके पग मार्क्स उधर ही गए थे, लेकिन इनके पास फिलहाल कोई चारा नहीं था।
दिन चढ़ रहा था, कोई भी कभी भी आ सकता था, इसलिए क्लार्क ने यही कहा कि जो अपने तंबू हैं इनको हम जो पीछे झाड़ियां बनी हुई हैं उनके अंदर एरिया को साफ करके वहां पर तंबुओं को लगा देते हैं। सामने झाड़ियां आ जाएंगी ताकि आने जाने वाले व्यक्ति को ऐसा लगेगा कि मानो ये झाड़ियां हैं, हमारे तंबू नजर नहीं आएंगे। क्योंकि जो ग्रोथ थी वो काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ थी। कई जगह तो घास सात सात आठ आठ फीट की हाइट ले रखी थी। तो इन्होंने यही प्लान किया और इस प्लान के तहत जब एक टुकड़ी इनमें से तीन चार लोगों की पीछे की तरफ जाती है उन तंबुओं के कि कहां पर घास को साफ किया जाएगा, दोस्तों वो रुक गए थे, एकदम रुक गए थे, क्योंकि आगे जाते ही लगभग बीस फीट दूर जाते ही एक अजीब सी भभक आ रही थी, एक अजीब सी स्मेल आ रही थी इन्हें। बंदूकें सबने तान ली थी, खतरा आस पास ही था। जब इन्होंने देखा उस एरिया को, नीचे जमीन को देखा, दोस्तों वहां पर अध खाए हुए शरीर, ऐसा लग रहा था कि मानो कहीं कहीं से लाकर वहां रखे हुए हैं और ये तो भोजन है किसी जानवर का। और किस जानवर का? जी हाँ, बाघ का भोजन। वहां पर कई तो इस प्रकार की हड्डियां थी जो बहुत पुराने समय से शायद वहां पर पड़ी थी। उसने इकट्ठे कर करके यहां पर रखे हुए थे अपने सारे शिकार, इसीलिए वो यहां से घूमकर दूसरी तरफ गया था। लेकिन फिलहाल ये लोग वहां से उन्हीं पैरों वापस आ जाते हैं, एकदम चुपचाप पीछे की तरफ आते हैं। सामने इन्होंने बंदूक की नलियां रखी हुई थी कि अगर कहीं से भी हमला हुआ तो ये फायर कर देंगे। अब क्लार्क इन्हें कहते हैं कि यहां पर कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है कि हम यहां पर अपने तंबू रखें। तभी के तभी तंबू वहां से निकाले जाते हैं और जो उनके सामने, मतलब इस एरिया से सामने की तरफ लगभग पचास फीट की दूरी पर एक और जो झाड़ियों का झुंड था, अब ये प्लान करते हैं कि अपने तंबू हम यहां से निकालकर उधर ही लेकर जाएंगे। दोस्तों इस लोकेशन को ये चेंज करते हैं एकदम से वो पॉसिबल नहीं था, क्योंकि इन्होंने गड्ढे खोद दिए थे, दो चार गड्ढे खोद चुके थे। तो यहां से अब कहीं और लोकेशन पर जाना, उस लोकेशन पर पिन पॉइंट करना चीज़ों को, ये पॉसिबल नहीं था। इसीलिए इन्होंने अपने तंबू वहां से निकाले और इस लोकेशन से पचास फीट की दूरी पर जो बिल्कुल सामने था इस जगह से, वहां पर अपने तंबुओं को झाड़ियों के बीच में लगा दिया। वहां पर लेकिन इस प्रकार की कोई भी चीज़ नहीं थी। लेकिन तंबू इस डायरेक्शन में लगाए गए कि उनका जो मुंह है वो सामने की तरफ रहे, जहां पर इन्होंने वो सड़ी हुई बॉडीज देखी थी जो कि बहुत पुराने समय से वहां पर रखी हुई थी। ताज़ी कोई भी बॉडी फिलहाल वहां पर नहीं थी। सामने की तरफ तंबुओं का मुंह करने का रीजन यही था कि अगर कोई भी हलचल उधर से होती है तो ये पचास फीट की दूरी से उसे देख लें। समय साढ़े पांच बज गए थे। अब ये काफी खतरे का समय था, क्लार्क जानते थे, इसलिए उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो अपना खाना पीना कर लो। खाना पीना करने के बाद अपने अपने तंबुओं के अंदर चले जाओ और ध्यान रहे जो भी बंदूकधारी लोग हैं उनका ध्यान सामने की तरफ जो झाड़ियां हैं वहां पर रहना चाहिए। वहां पर कोई भी हलचल होती है तो आपके कानों को पता होनी चाहिए और साथ ही जो भी कॉलिंग्स होंगी रात में कहाँ से हो रही हैं, किस डायरेक्शन से हो रही हैं, उस प्रकार से आपको रिएक्ट करना होगा। सब अपने अपने भरोसे अपने साथी को रखें और दूसरा साथी अपने भरोसे अपने उस साथी को रखे, यानी सब एक दूसरे का बैकअप बनकर ही यहाँ पर रह सकते हैं। ये करने के बाद इन्होंने खाना वाना बनाया, वहां पर जो पत्थर इकट्ठे करके, लकड़ी इकट्ठी करके जो चूल्हा बनाया था। खाना जब बन रहा था दोस्तों, शाम के लगभग छः सवा छः बजे के करीब, तभी से ही कोहरा आने लग गया था जंगल के अंदर। मार्च का महीना था, मार्च की शुरुआत थी और मार्च में भी अच्छी खासी सर्दी रहती थी सुबह शाम की। दिन में गर्मी होती थी लेकिन सुबह शाम की सर्दी, सुबह शाम का कोहरा, और वो तो जंगल था, घना जंगल, उसमें तो कोहरा आता ही था। तो अब जब ये खाना बना रहे थे तभी से ही कोहरे ने कवर कर ली थी पूरी की पूरी झाड़ियां, और जो सामने पचास फीट दूरी पर जहां पर इन्होंने ये सब कुछ देखा था वो तो मानो अब नजर ही नहीं आ रहा था कुछ, एकदम कोहरा छाता जा रहा था वहां पर। ऐसा लग रहा था कि धुआं ही धुआं हो गया है पूरे जंगल के अंदर। इन्होंने फटाफट अपना खाना बनाया, खाना खाया गया और सब लोग अपने अपने तंबुओं में चले गए। तीन एक तंबू में, दो एक तंबू में। दस ग्यारह बजे तक तो नींद ही नहीं आ रही थी किसी को। सब लोग सिर्फ इसी कश्मकश में थे कि कहीं से कोई आवाज़ तो नहीं आ रही। सबने इतना भयानक जो दृश्य वहां पर देखा था, इनकी रूह कांप गई थी उस दृश्य को देखकर। सब लोग बैठे हुए। ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के करीब आंखें भारी होती हैं, कोई ग्यारह बजे सो गया, कोई बारह बजे सोया, कोई साढ़े बारह सोया। इस प्रकार से एक बजे तक ये सब के सब सो गए थे। दोस्तों, लगभग दो बजे के करीब अचानक से क्लार्क की फिर से आंख खुलती है और ये बहुत भयंकर चीज थी। जो सामने झाड़ियां थी वहां से एक तो सरसराहट की आवाज आ रही थी, दिखाई कुछ नहीं दे रहा था, रात साथ ही कोहरा। दूसरा, जो ये जंगली बिल्ली थी, ये जंगली बिल्ली फिर से कॉन्टिन्यूस कॉल देना शुरू कर गई थी। साथ ही जो नाइट आउल, बान आउल, ये सब इन्हीं के पेड़ के ऊपर बैठकर बोल रहे थे।
ऐसा प्रतीत हो रहा था कि मानो ये एकदम गढ़ में है किसी भयंकर जंगली जानवर के, जो नहीं चाहता कि ये लोग यहां पर रहें। इन्होंने गलत जगह का चुनाव कर लिया था, परंतु फिलहाल कुछ नहीं हो सकता था। अभी ये सिर्फ आवाजें सुन रहे थे। क्लार्क, उनका साथी और उधर से भी तीनों के तीन लोग जाग गए थे। लगभग दो घंटा कॉन्टिन्यूस कॉल चलती है और उसके बाद एकदम से अचानक से पता नहीं क्या हुआ कि कॉलिंग बिल्कुल बंद हो गई। आधे घंटे तक कोई भी कॉल नहीं हुई। दोस्तों, लगभग साढ़े तीन बजे के करीब अचानक से एक ऐसी दहाड़ इनको सुनाई देती है सामने वाली झाड़ियों से, जहां से ये लोग अपने तंबुओं को शिफ्ट करके इधर आए थे, जहां पर इन्होंने वो कंकाल और कुछ बॉडीज सड़ी हुई देखी थी। उन्हीं के पीछे से लगभग इनकी झोंपड़ी से सौ मीटर दूरी से यह आवाज आ रही थी और बहुत भयंकर दहाड़, बहुत ही भयंकर दहाड़, मानो पूरा का पूरा जंगल गूंज गया था। इन्होंने आज तक कभी इस प्रकार की चीज नहीं सुनी थी। इस कोहरे के अंदर इस आवाज को एग्जैक्टली लोकेट करना नामुमकिन था। बिल्कुल भी नहीं पता चल पा रहा था कि एग्जैक्टली किस तरफ से, कहां से आवाज आ रही है। लेकिन जो डिस्टेंस था वो लगभग इतना था कि मानो जहां से ये लोग शिफ्ट हुए थे सुबह, उससे भी आगे लगभग तीस चालीस फीट या उससे भी कुछ ज्यादा, क्योंकि जो दहाड़ की इंटेंसिटी थी वो इतनी थी कि समझ नहीं आ रहा था कि वो पास से दहाड़ रहा है या काफी दूर से दहाड़ रहा है। लेकिन दहाड़, ऐसी दहाड़ दोस्तों, क्लार्क ने आज तक इतने जंगलों में अपना जीवन व्यतीत किया था, परंतु ये कुछ अलग था, ये कुछ अद्भुत था। और जिस प्रकार के इन्होंने पग मार्क्स देखे थे सुबह, अब ये उतने बड़े-बड़े पग मार्क्स के साथ इस दहाड़ को रिलेट कर रहे थे और साथ ही रिलेट कर रहे थे इस सारे के सारे सिनेरियो को उन शवों से जो इन्होंने आज देखे थे। ये सारा का सारा जो माहौल था ये इतना ज्यादा खौफनाक हो गया था सबके लिए, इन पांचों के लिए। दो जो इस तंबू में बैठे थे, क्लार्क और उनका साथी, और तीन लोग वो जो दूसरे तंबू में बैठे थे। आपस में बातचीत हो रही थी। क्लार्क यही कह रहे थे कि तुम सतर्क रहना, बस सतर्क रहना। हो सकता है कि ये यहीं पर दहाड़े कहीं, क्योंकि है तो जंगल ही, और उसके बाद मूव कर जाए। दोस्तों, एक घंटे तक इनको ये कॉल और ये आवाज सुनती रही।
इसके बाद तो सोने का मतलब ही नहीं था। समय चार साढ़े चार बज गए थे और अब जाग कर ही इन्हें बाकी का समय बिताना था। धीरे धीरे समय बीत रहा था। ये लोग एकदम सतर्क बैठे हुए थे, मानो नींदें उड़ गई थी। हालांकि थकान थी शरीर के अंदर। दो घंटे के बाद सूर्य का प्रकाश सारे के सारे जंगल को अपने अंदर मिक्स कर लेता है। जैसे ही ये बाहर निकल कर देखते हैं, कुछ भी नहीं, नॉर्मल, एकदम नॉर्मल, मानो सब कुछ एक सपना था। ये लोग जल्द ही अपना काम शुरू करते हैं फिर से। ये दिन इसी प्रकार से चलता है, अपना काम करते हैं, दोपहर का खाना, शाम का खाना खाते हैं, रात को फिर से तंबू में आ जाते हैं। दस ग्यारह बजे तक कोई नहीं सो पा रहा था, क्योंकि सोच रहे थे कि कहीं कोई कॉलिंग ना हो जाए। ठीक उसी समय एक बजे के करीब फिर से कॉलिंग स्टार्ट दोस्तों। फिर से वो जंगली बिल्ली और बान आउल की आवाज। और लगभग तीन साढ़े तीन बजे सामने से ही हल्की हल्की गुर्राने की आवाज इन्हें फिर से सुन गई थी। ये मानो हो सकता है कि क्लार्क के अकॉर्डिंग ये जो बाघ है, ये यहाँ पर जो इसने ढेर लगाया हुआ है शवों का, यहाँ पर मुंह मारने के लिए आता है। अब ये इन लोगों की दूसरी रात थी लगातार जब ये सो नहीं रहे थे, और क्लार्क की तो ऑलमोस्ट तीसरी रात थी, साथ ही काम भी करना था। इनके माइंड के ऊपर और जो इनका शरीर था इसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा था। पूरी पूरी रात जागना, दिन में काम करना और एक इतने भयंकर बाघ का खतरा जो कि आसपास ही मंडरा रहा था। और जो कॉलिंग्स होती थी दोस्तों रात में, वो एक दिल का टुकड़ा निकाल लेती थी, इतनी भयंकर कॉलिंग्स होती थी। ये रात भी इन्होंने जाग कर बिताई। अगले दिन सुबह फिर से वही सब कुछ एकदम साफ, सब कुछ ठीक ठाक ऐसा लग रहा था। केवल रात ही है जब ये सब कुछ होता है, दिन में तो कुछ भी नहीं। मानो वो बाघ रात में आकर उन शवों पर मुंह मारता, खाता और उसके बाद दिन भर कहीं जाकर दूर जाकर सोता, क्योंकि कोई भी कॉलिंग दिन में नहीं होती थी। इन्हें लेकिन अपना काम करना था। अब ये गड्ढे खोदते जा रहे थे, साथ ही उन्हें झाड़ियों से और पत्तों से बंद करे जा रहे थे। आज तीसरा दिन था, तीसरा दिन ये भी बीता। शाम हुई, खाना खाया, शरीर टूट रहा, रात हुई, कॉलिंग स्टार्ट हुई और फिर बाघ की गुर्राहट।
अगला दिन फिर निकलता है, फिर यही होता है और रात में फिर बाघ की गुर्राहट। करते करते दोस्तों पांच रातें हो गई थी इन्हें बिना सोए। अब इनका शरीर भी जवाब दे रहा था, एकदम सोचने समझने की शक्ति खत्म हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि अब नीचे गिरे या तब नीचे गिरे। दिन में काम करने का दिल नहीं, भूख नहीं लग रही, नींद भी गायब हो चुकी थी क्योंकि एक सैचुरेशन आ गई थी शरीर के अंदर। पूरी रात बाघ के खतरे के कारण ये लोग जागते थे। बाघ की आवाज लेकिन कहां से आ रही है किसी को नहीं पता था। कोहरे के अंदर से कहीं दूर से उसकी आवाज इन्हें सुनाई देती थी। क्लार्क तो कह रहे थे कि अगर वो सामने भी कहीं आ जाए तो मैं उसे गोली मार दूं, लेकिन उसका आने का समय ही कुछ ऐसा था जब ये कुछ भी नहीं कर सकते थे। अंधेरी रात के साथ साथ कोहरा भी घेर लेता था पूरे के पूरे जंगल को। अगर केवल रात भी होती तो भी ये कुछ प्लान बना लेते, लेकिन कोहरे में क्या प्लान बनाएंगे? हम लोग तो कोहरे में एक साफ सुथरी सड़क के ऊपर गाड़ी नहीं चला सकते। ये लोग किस प्रकार उस बाघ का शिकार कर सकते थे? लेकिन अब छठा दिन होने वाला था। सुबह होते ही ये लोग अपने तंबू से बाहर निकले, एकदम थके हारे, कोई किसी की तरफ नहीं देख रहा, कोई बात नहीं कर रहा, मानो एक दूसरे से परेशान हो रहे हैं सारे के सारे। लेकिन क्लार्क के सामने बहुत बड़ा टास्क था, इसे कुछ ना कुछ यहां से प्रोडक्टिव लेकर जाना था, क्योंकि शुरू में जो व्यक्ति, जो बिजनेसमैन लूटा गया था, उस बिजनेसमैन की पहुंच बहुत दूर तक थी। अगर यहां से कुछ प्रोडक्टिव नहीं जाता तो इन सब की नौकरी जा सकती थी। छठा दिन चढ़ गया था। ये लोग फिर से अपने काम में जुटते हैं, क्योंकि काम तो करना ही था। सुबह सुबह सबने एक एक प्याला चाय का पिया और उसके बाद वही चीज करने में दोबारा जुट गए। करते करते दोपहर हुई, दोपहर के बाद शाम, वापस तंबू में जाने का समय। लेकिन इन्हें पता था कि रात में क्या होने वाला है। तभी दोस्तों जब ये वापस अपने तंबू की तरफ आ रहे थे, क्लार्क ने एकदम रोका और उसने कहा कि सुनो, तुम्हें सुन रहा है कि घोड़ों के दौड़ने की आवाज आ रही है और शायद वो इसी तरफ बढ़ रहे हैं, जल्दी से सब छुप जाओ। सारे के सारे लोग अपने तंबुओं के बिल्कुल बैक साइड में छुप गए जाकर। घोड़ों की दौड़ने की आवाज बहुत तेज, बहुत तेज आ रही थी और इन्हीं की तरफ बढ़ रही थी। छिपकर ये लोग देख रहे थे। एक घुड़सवार जो कि दिखने में ही एक ठग लग रहा था, एक घुड़सवार जो सबसे आगे था, उसके पीछे और घुड़सवार थे जो लगभग डेढ़ सौ दो सौ मीटर की दूरी पर थे। ये सबसे तेज आगे की तरफ बढ़ता जा रहा था और जैसे ही ये बिल्कुल उनके तंबुओं के सामने से निकला, जो इन्होंने गड्ढे खोदे हुए थे, उसके अंदर घोड़े का पैर फंसता है, घोड़ा पलटी लेता है और घुड़सवार दूर जाकर गिरता है। दोस्तों, जैसे ही वो दूसरी तरफ झाड़ी में गिरा, उसी दौरान एक बहुत तेज दहाड़ और उस घुड़सवार को लेकर भाग चला गया था झाड़ियों के अंदर। जो पीछे घुड़सवार आ रहे थे, जो पीछे इसके साथी आ रहे थे, उन्होंने देखा कि इस डगर पर, इस रास्ते पर तो कभी भी इस प्रकार से गड्ढे नहीं थे, इस प्रकार से ये झाड़ियां नहीं थी, ये क्या है? उन्हें शक होता है और वो वहीं रुक जाते हैं। उन्हें एक ट्रैप का, एक हमले का डर दूर से ही पता चल गया था। वहीं रुक गए वो और वहीं से उन्होंने अपने घोड़ों का मुंह उसी डायरेक्शन में मोड़ दिया जहां से ये लोग आए थे और दौड़ा दिए घोड़े उसी तरफ। यहां से ये लोग भाग गए। वो व्यक्ति, वो ठग जो वहां पर गिरा था उस घोड़े से, उसका तो पता ही नहीं चला। उसे तो बाघ एक सेकंड के अंदर लेकर झाड़ियों में चला गया, ठीक उन्हीं झाड़ियों में जहां से इनको ये आवाजें आती थी। ये एक बहुत ही अजीब सा सिनेरियो बन गया था क्लार्क और उसकी पार्टी के लिए। ये लोग ये सोच रहे थे कि ये बाघ बैठकर स्टॉक कर रहा था, इसका मतलब वो आज हमला करने वाला था। तभी तो साढ़े पांच छह बजे के करीब ये झाड़ियों से इसी तरफ देख रहा था। अगर ये ठग यहां पर आकर ना गिरता, इस ट्रैप में ना फंसता, तो शायद इन्हीं के ऊपर आज हमला होने वाला था। ये श्योर नहीं थे, लेकिन इस बात के लिए हो सकता है वो हर रोज इनको स्टॉक करता हो। लेकिन जैसे मैंने पहले भी बताया, जो बाघ होते हैं वो समझदार होते हैं, और अगर बाघ आदमखोर हो जाए तो उसकी समझ तो इंसान को भी टक्कर देती है। वो जान जाता है कि कौन से इंसान से खतरा है, कौन से से नहीं। इलीगल पोचिंग उस समय बहुत ज़्यादा होती थी। ये जो ठग थे, ये जो लोग थे, ये लोग भी ट्रैप लगा लगा कर इन जंगली जानवरों को मारते थे पैसे के लिए। इसी कारण से ये जो बाघ थे बहुत समझदार हो गए थे और आदमखोर बनने के बाद तो और भी ज़्यादा समझदार हो गए थे। वो देख रहे थे कि यहाँ पर तंबू हैं, यहाँ पर लोग हैं, यहाँ पर उनके हाथों में बंदूकें हैं, इन्हें सब पता था। इसी कारण से वो स्टॉक करता था और एक सही मौके का इंतजार कर रहा था। लेकिन जब वो ठग उसके बिल्कुल सामने आकर ही गिर गया, वो तो उसे उठाकर ले ही जाएगा। वो तो था ही एक आदमखोर। अब ये जो लोग थे पांचों के पांच, किसी का किसी भी चीज में मन नहीं, ना भूख ना प्यास।
पिछले पांच रातों से तो आंख भी नहीं लगी। बहुत बुरा हाल इनका हो गया था, मानसिक संतुलन खो रहे थे। ये सब के सब अपने तंबू के अंदर जाकर बैठ जाते हैं, लेकिन अब फिर से वही चीज, आवाज सुनो, देखो कहीं से कोई कॉल तो नहीं आ रही, कहीं से हमला तो नहीं होने वाला। रात होते ही दोस्तों वो जंगली बिल्ली फिर से बोलने लगती है और इनको तो आज उस व्यक्ति के खाए जाने की आवाजें बिल्कुल क्लियरली सुनाई दे रही थी, मानो किस प्रकार से वो मुंह मार रहा था इस ठग के ऊपर, उसके शरीर के ऊपर। ताज़ा मांस जो उसे मिल गया था, एकदम ताज़ा मांस जो उसके सामने आकर उसकी झोली में गिर गया था। पूरी रात ये आवाजें आती रही, पूरी रात सब कुछ इन्हें क्लियरली सुनता रहा। लेकिन आज एक बहुत अजीब चीज हो रही थी जो पिछली रातों में नहीं हुई थी, और वो चीज थी ठीक जहां पर इनके तंबू लगे हुए थे उससे लगभग 200 मीटर पीछे से सरसराहट की आवाज आ रही थी रात में। अब ये पहले तो आगे की तरफ कंसंट्रेट कर रहे थे सारे के सारे, अब तंबू के पीछे से भी सरसराहट की आवाज शुरू हो गई थी, मानो एक किस्म का घेरा डल रहा था इनके चारों तरफ। बहुत परेशान हो गए थे ये बेचारे। मैं बेचारा वर्ड क्यों यूज कर रहा हूं, क्योंकि यहां पर ये अपना काम करने के लिए आए थे, लेकिन पांच छह रातों से कोई अगर ना सोए क्या हालत होगी उसकी। इनकी हालत तो अब ऐसी भी नहीं थी कि ये वापस 12 किलोमीटर का सफर तय करके जा सकें, इतनी बुरी हालत इनकी हो चुकी थी। एक हिंदुस्तानी सिपाही जो बहुत ज़्यादा ही परेशान हो गया था, जो कि तीन अलग से तंबू में थे, उसमें से एक सिपाही बहुत परेशान हो गया था बेचारा। वो किसी को कुछ नहीं कहता, सीधा उठता है, तंबू से बाहर निकलता है रात में ही और उन झाड़ियों की तरफ बढ़ने लगता है, क्योंकि उसकी अति हो गई थी। अब वो ये सोच रहा था कि अब आमना सामना ही हो जाए, इस आवाज को जहां से आ रही है एक गोली उतारूंगा इसके अंदर, और उसके बाद जो सामने से आवाज आ रही है वहां जाऊंगा, उसके भीतर एक गोली उतारूंगा। जैसे ही अपने तंबू से बाहर निकलता है तभी ये दोनों के दोनों सिपाही बाकी के आवाज लगाते हैं, क्लार्क को। क्लार्क बाहर आते हैं अपने एक उसी साथी के साथ, और सब लोग बाहर थे, लेकिन ये तब तक जा चुका था पीछे झाड़ियों में दोस्तों। लेकिन इस गुस्से में, या फिर आप कहिए कि इस बेबसी में, वो एक चीज भूल गया था कि जो राइफल इसके पास है वो एक मैच लॉक राइफल है, जिसको चलाने के लिए दिया सलाई से पहले उसके धागे के ऊपर आग लगानी पड़ती है, तब जाके वो चलती है। ये प्रोसेस कुछ समय लेता है, ये एकदम से ऐसे नहीं कि लोड करी और फायर किया, लोड करी और फायर किया, नहीं।
लेकिन वो इतने गुस्से में था, वो इतना ज़्यादा परेशान हो गया था कि उसने अपनी बंदूक उठाई और निकल गया उन झाड़ियों की तरफ। दोस्तों, उसे गए मात्र भी दस सेकंड भी नहीं हुए थे कि झाड़ियों के अंदर छटपटाहट की आवाज और ये सिपाही गायब हो चुका था। इन बाकी चारों सिपाहियों ने वहां खड़े होकर लगभग दस मिनट तक उसकी राह देखी, उसका नाम भी पुकारा, लेकिन कोई भी फायदा नहीं, वो लौट कर नहीं आया। ये चारों के चार वापस अपने तंबू में घुसते हैं और टकटकी लगाए सामने की तरफ, जहां से उस ठग को खाने की आवाज आ रही थी, उस बाघ की, उस तरफ देख रहे थे और कुछ ध्यान इनका अपने तंबू से पीछे भी था। दोस्तों, क्लार्क और ये चार लोग एक ऐसी सिचुएशन में फंस गए हैं जिसमें सिचुएशन तो इनका साथ दे ही नहीं रही, साथ ही इनका शरीर भी इनका साथ छोड़ता चला जा रहा है। ये छः सात दिन से लगातार सोए नहीं हैं, क्योंकि इन्हें डर है कि आंख लगते ही इनके ऊपर हमला होगा और इनकी मृत्यु हो जाएगी। और जिस प्रकार से इन्होंने वो अध खाए हुए शव देखे थे, वो इनके सबकॉन्शियस में बैठ गए थे। इन्हें ये फील हो रहा था कि हम भी वहीं पड़े होंगे कुछ समय बाद, इसीलिए ये सो नहीं पा रहे थे। एक पैरानॉइड सिचुएशन हो गई थी इनके लिए। हर चीज से इन्हें खौफ हो रहा था, लेकिन इसका क्या हल था? किसी के पास, इन चारों के चार के पास कोई हल नहीं। पांचवा साथी अभी अभी मारा गया था। कैसे निकल पाएंगे दोस्तों ये लोग इस सिचुएशन से बाहर? क्या क्लार्क कुछ करेंगे या कुछ नहीं करेंगे? ऐसी भयानक सिचुएशन की अगली जो गाथा होगी इसे आप जरूर सुनना चाहेंगे, क्योंकि ये आपका सोचने का नजरिया ही बदल देगी दोस्तों। इसलिए कल आप मुझे इसी जगह पर मिलना। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। आपकी रात शुभ हो। गुड नाइट, शब खैर एंड शुभ रात्रि।